हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल exam zest में। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि सेकंड जो आपका वीक होगा जुलाई का, उसके अंदर आपका जो सीजीएल का रिज़ल्ट है वो घोषित कर दिया जाएगा, आउट कर दिया जाएगा और वो फाइनली आपका सीजीएल का जो रिज़ल्ट है वो रिलीज़ कर दिया गया है। हम देखते हैं इस बार जो है जो लिस्ट आई हैं वो चार लिस्ट आई हैं और देखते हैं किस लिस्ट की जो कट ऑफ है कितनी गई है। अगर आपका सिलेक्शन हो गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स ज़रूर टाइप कर दीजिएगा जो आपके रो मार्क्स रहे हैं। तो ये जो लिस्ट आपकी लिस्ट फर्स्ट है, इसके अंदर आपका जो कट ऑफ है यूआर के लिए एक सौ उनसठ पॉइंट जीरो सात, ओबीसी के लिए आपका एक सौ तिरपन point zero three six, S T S C का आपका एक सौ इकतीस, एक सौ छत्तीस। और ये जो आपकी होती है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि एससी के 116 कैंडिडेट ने जो है जनरल की कट ऑफ को क्लियर किया है, एसटी के 40 हैं और ओबीसी के 1903 बंदे हैं जिन्होंने जो है जनरल की कट ऑफ को क्लियर किया है और ईडब्ल्यूएस के ग्यारह सौ अट्ठावन बंदे हैं जिन्होंने क्लियर किया है। सेकंड जो लिस्ट है आपकी टीयर टीयर फर्स्ट की जो आपकी लिस्ट है वो आपकी जेएसओ स्टैटिक ऑफिसर के लिए थी और इसके अंदर जो यूआर की कट ऑफ है एक सौ बासठ, ईडब्ल्यूएस की एक सौ बासठ, ओबीसी की एक सौ बासठ, एसटी की एक सौ पच्चीस और एससी की एक सौ उनतालीस कट ऑफ गई है। इसके अंदर इस बार तीसरी लिस्ट जो है आपकी उसके अंदर आप देख सकते हैं स्टैटिक इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेटर्स की जो लिस्ट है वो आप देख सकते हो, उसकी कट ऑफ क्या है। बहुत ही लो कट ऑफ इस बार जो है लिस्ट थ्री में गई है। यूआर के लिए एक सौ चौदह, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ चार, ओबीसी के लिए 95, एसटी के लिए 62 और एससी के लिए मात्र 75 मार्क्स जो है 200 में से, ये आउट ऑफ 200 है आपका। और जो लास्ट लिस्ट है यानी कि लिस्ट फोर, वो आपकी जो है फॉर ऑल अदर पोस्टेज, यानी कि जो ऊपर वाली पोस्ट है उनसे अलग जो जितनी भी पोस्ट बचती है उनके लिए आपकी ये कट ऑफ है। तो यूआर के लिए इसमें 130, ईडब्ल्यूएस के लिए 109, ओबीसी के लिए 117, एसटी के लिए इक्यासी और एससी के लिए 94 कट ऑफ जो है आपकी बनी है। अगर आपका सिलेक्शन हो गया है तो टीयर टू की तैयारी में आप लग जाइए और आपके कितने मार्क्स रो मार्क्स जो हैं टीयर फर्स्ट में बन रहे थे वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। और मेंस डेट जो है आपकी, मेंस डेट पिछले बार की अगर बात करते हैं तो लगभग आपको एक महीने प्लस जो है समय दिया गया था, इस बार भी इतना ही आपका समय दिया जाएगा। तो अभी आपके पास टाइम है, अगर आपने पहले से प्रिपरेशन कर रखी है तो बहुत अच्छा है, लेकिन अब अगर आप अब भी स्टार्ट करते हैं तो अब भी पूरा कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।